Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. Uh, जैसे आपको पता होगा हम डेली टेन एम पे एक बहुत important सीरीज लेके आते हैं, तो आज uh, उसमें हम एक सब्जेक्ट के साथ कुछ Current Affairs के क्वेश्चन प्रैक्टिस कराते हैं। तो उसका लेक्चर नंबर थर्टी सेवन है, ओके। और आज जो सब्जेक्ट होने वाला है that is going to be Indian polity, okay. So polity के क्वेश्चंस होंगे, बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होंगे, देखते हैं कितने क्वेश्चंस आपको बनते हैं। तो चलिए सीरीज को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे Complete Courses के बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं कि हमारे कोर्सेज आपको कैसे अवेल हो सकते हैं, अवेलेबल हो सकते हैं, तो एक बार जाकर आप हमारे एप्लीकेशन dewashish classes को ज़रूर विजिट करें। उसका जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, जहां पर आपको हमारे सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। और बहुत जल्दी हम दो तीन दिनों के अंदर ही हम अपने ऑनलाइन जो है, याद रखिएगा, सॉफ्ट कॉपी नोट्स जो हैं, याद रखिएगा लेक्चर्स के, वो भी हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं अपने ही एप्लीकेशन में। तो अभी से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। जो एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे उनको कुछ ना कुछ इसमें डिस्काउंट भी मिलेगा, तो इसलिए आपको जल्द से जल्द डाउनलोड करें, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इंडियन POLITY के क्या क्वेश्चंस होने वाले हैं और वो आपके लिए एग्जाम के लिए कैसे हेल्पफुल होंगे, ओके। So let's start. देखिए पहला क्वेश्चन इंडियन POLITY का, आ, लोग भूल जाते हैं, आ, बजट में कट मोशंस मैंने पढ़ाया हुआ है POLITY में, उसी के रिगार्डिंग क्वेश्चन है। A motion that seeks to reduce the amount of demand presented by the government to rupees one, okay, is known as. इस हम मोशन को क्या कहते हैं, याद रखिए कट मोशंस होते हैं तीन टाइप के, याद रखिएगा, पॉलिसी कट, टोकन कट और इकोनॉमिक कट मोशन, ओके। तो मैंने उसमें से पूछा है कि रुपी टू रुपी वन ये किस कट मोशन में होता है। मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, by rupee hundred, reduce by specified amount या तो टू रुपी वन, ओके। ये तीनों में डिफरेंस मैंने आपको बताया हुआ है, वो लेक्चर किसी ने देखा होगा तो याद आ रहा होगा। और जो कंफ्यूज हो गया है कि हाँ सर पढ़ा था बट भूल गए, तो एक बार ज़रूर मेरे लेक्चर्स को दोबारा देखें जाकर, ओके, और उसके लिए एप्लीकेशन में ज़रूर चेक करें, ठीक है। तो ऑप्शन है policy cut, token cut, economic cut और वोट ऑन अकाउंट। तो करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है, बट I hope जिसने भी याद कर रखा होगा तो इसका करेक्ट आंसर जो है that is policy cut, remember. इसका डिटेल डिस्क्रिप्शन ऑलरेडी मैंने यहाँ पे पीडीएफ में मेंशन कर रखी है, बट मैंने पढ़ा रखा है एक बार, तो यहाँ पर तो हम सिर्फ क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं, बट आपको पता होना चाहिए, याद रखिए टू रुपी वन जो है that is by, uh, policy cut, okay, और बाय रुपीज हंड्रेड अगर हम कर रहे हैं तो दैट इज टोकन कट, और स्पेसिफाइड अमाउंट से अगर हम रिड्यूस कर रहे हैं तो दैट इज इकोनॉमी कट, ओके। तो ये आपको याद रखना है कट मोशंस क्या होते हैं, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं, कब प्रेजेंट किया था ये सब तो मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। सेकंड क्वेश्चन में आते हैं। ये क्वेश्चन ऑलरेडी UPSC के प्रीलिम्स से पूछा चुका है, जो कि बहुत ही स्टैटिक और इजी क्वेश्चन था, ओके, बट स्टिल मैंने इसको रिपीट किया है यहाँ पर। The largest committee of parliament in among the four committees अगर पूछा गया तो लार्जेस्ट कमिटी कौन है इन टर्म्स ऑफ मेंबर्स। तो ऑप्शन है public account committee, estimate committee, public undertaking या ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमिटी। तो आपको बताना सबसे ज्यादा मेंबर्स किसमें है, ओके, क्वेश्चन ये है। तो आपको पता होना चाहिए, एक इसमें तो सबसे लार्जेस्ट कमिटी है, करेक्ट आंसर है option number B, that is estimate committee, okay. This is one of the famous committee, क्योंकि इस कमिटी में टोटल थर्टी मेंबर्स हैं और सारे मेंबर्स जो हैं वो लोकसभा से होते हैं, इसमें राज्यसभा के मेंबर्स नहीं होते हैं, ये आपको याद रखना है, ओके। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएंगे जो पैक है that is public account committee, इसमें मैं आपको बता रहा हूँ 22 मेंबर्स होते हैं। अब आपको मुझे बताना है इनमें से how many members belong to Lok Sabha and how many members belong to Rajya Sabha, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर जो है that is option number B, estimate committee which include 30 members and all belong to Lok Sabha. Okay, चलिए नेक्स्ट आते हैं, ये one of the important financial committee भी है, एस्टिमेट कमेटी, रिमेंबर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मैंने अगर मान लीजिए let us, uh, who among the following presides, कौन प्रिसाइड करेगा लोकसभा को अगर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर दोनों ही लोकसभा में याद रखिएगा एब्सेंट हैं, ठीक है, सीट वैकेंट नहीं है, मैं कह रहा हूं दोनों ही एब्सेंट हैं, ठीक है। There is a difference between if both seats are vacant and if both are absent. Okay, इस केस में who is going to preside the Lok Sabha? Options आपके सामने हैं कि प्रेसिडेंट, uh, अपॉइंट कर देगा मेंबर, ओके, uh, सेकंड है a member nominated by the members of the parliament, uh, present in the house. Okay, third है कि person from the panel formed by the speaker of the Lok Sabha, या third senior most member of the house. Okay, कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे एब्सेंट है तो कौन होता है, बट देखिए मैंने एकदम क्लियर बताया है वैकेंट होगी अगर सीट, याद रखिएगा स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। कहने का मतलब a member appointed by the president, remember, but यहां पर एब्सेंट है, वैकेंट नहीं पूछा है, तो एब्सेंट के टाइम पे correct answer option number C है इसका। याद रखिए एक पैनल होता है जो लोकसभा के स्पीकर बना के जाता है, उसी पैनल से याद रखिएगा मेंबर्स क्या कहते हैं प्रिसाइड करते रहते हैं, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर सी है, बट यही चीज अगर यहाँ वैकेंट होती तो आंसर ए हो जाता। कंफ्यूज मत होइएगा वैकेंट और एब्सेंट में। ओके, तो यहां पे जो करेक्ट आंसर है that is option number C. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। यहां पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, मतलब नॉट करेक्ट स्टेटमेंट है। पढ़ लेते हैं। पहला है 30 इयर्स चाहिए आपको राज्यसभा के लिए मिनिमम, अ, इलेक्ट होने के लिए, 25 इयर्स चाहिए आपको लोकसभा में इलेक्ट होने के लिए, ओके, 21 इयर्स चाहिए आपको मेंबर्स अगर आपको लेजिस्लेटिव काउंसिल का बनना है, मतलब विधान परिषद का बनना है, और अगर आपको पंचायत इलेक्शन में वोट करना है, याद रखिए वोट करनी है, तो आपकी एज 18 इयर्स होनी चाहिए। ओके, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? ओके, कुछ लोग जल्दबाजी में होंगे और इसका करेक्ट आंसर डी लगा रहे होंगे, डी जो है वो इनकरेक्ट है, ऐसा नहीं है। 18 साल 18 इयर्स ही है वो ज-, ए, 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 वोट करने की एज, याद रखिएगा। तो ये तो सही स्टेटमेंट है, रॉन्ग जो है वो थर्ड है। याद रखिएगा विधान परिषद दैट इज लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है, उसकी एज जो है मिनिमम वो 30 इयर्स है, नॉट 21 इयर्स। तो ये स्टेटमेंट जो है वो गलत है। जबकि लेजिस्लेटिव असेंबली जिसको हम विधानसभा कहते हैं उसकी एज 25 इयर्स है। तो ये 21 इयर्स किसकी है? ओके, ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि किस इलेक्शन में आपकी मिनिमम एज 21 इयर्स होनी चाहिए, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। This is very easy and interesting question, but होती है 21 इयर्स, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो यहाँ पर तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि लेजिस्लेटिव काउंसिल में 30 इयर्स एज है मिनिमम। तो करेक्ट आंसर जो यहाँ पर, अ, करेक्ट आंसर हुआ that is option number C. Okay, याद रखिएगा, मैं आपको फिर से बता दूं, अगर आप हमारे कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं, क्लासेस को लेना चाहते हैं, हमारे कोर्सेज ऑलरेडी चल रहे हैं, आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर नोट से लेके हम आपको पर्सनल गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं, फुल मेंटरशिप प्रोग्राम है, आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। आप UPSC अदर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए भी एक बार एप्लीकेशन को जरूर विजिट करें। ओके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है रिगार्डिंग नो कॉन्फिडेंस मोशन। यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, बट मेरा मानना है कुछ लोग कंफ्यूज होंगे इस क्वेश्चन में, इसे मैंने क्वेश्चन आपके सामने लेके आया हूँ। पहला है नो कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला है कि कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, okay, first statement. Okay, second है नो कॉन्फिडेंस मोशन के बीच में गैप जो होना चाहिए, इट इज, याद रखिएगा, it should be six month, six month का एटलीस्ट गैप होना चाहिए, मतलब एक बार नो कॉन्फिडेंस आ गया तो अगला नो कॉन्फिडेंस सिक्स मंथ के बाद ही आएगा। Okay, it should be supported by at least hundred member, कम से कम सौ मेंबर इसे सपोर्ट करें, और ये सिर्फ लोकसभा में ही प्रेजेंट किया जाता है। Which among the following statement is correct? Okay, तो बिल्कुल नो कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में आपको पता होना चाहिए। ऑफकोर्स याद रखिएगा ये स्टेटमेंट एक बार UPSC ने भी ऐसे ही स्टेटमेंट फ्रेम किया था, बट याद रखिए first statement it is not mention the constitution, बिल्कुल सही है, कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। ओके, सेकंड स्टेटमेंट यस, ये भी सही है, gap between the no confidence motion should be six month, ये भी सही है। ये स्टेटमेंट गलत है, फिफ्टी मेंबर को सपोर्ट करने की जरूरत है, याद रखिएगा इस मोशन को स्टार्ट करने के लिए नॉट हंड्रेड मेंबर्स, फिफ्टी मेंबर्स, तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है और फोर्थ स्टेटमेंट सही है। तो अगर देखिए थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, थर्ड रॉन्ग है तो हम बी ऑप्शन कट कर सकते हैं, पहला सही है तो ए कट कर सकते हैं, ठीक है। तो वन टू फोर और वन फोर में आ जाते हैं, बट सेकंड स्टेटमेंट इनको नहीं पता है, प्लीज अपनी कॉपी में नोट डाउन करिए। ओके, तो करेक्ट आंसर जो इसका है that is option number C, one two and four. Okay, तो क्वेश्चन हम इसीलिए लाते हैं कि जहां पर आपको कंफ्यूजन हो या आप कंफ्यूज हो रहे हो, यहां पर आप वो कंफ्यूजन दूर करें और एग्जाम में वो चीज़ सही करें। ओके, तो correct answer that is option number C. Detail यहां पर मेंशन है, पीडीएफ आपको आपके, अ, हमारे जो टेलीग्राम का ग्रुप है वहां पर मिल जाएगी। टेलीग्राम का ग्रुप को जल्दी से जल्दी ज्वाइन करिए, व्हाट्सएप कर सकते हैं आप हमको, हम आपको टेलीग्राम के ग्रुप पे ऐड कर देंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, इजी क्वेश्चन है, बट मेरा एजेंडा था इस क्वेश्चन को लेने का, क्योंकि एग्जीक्यूटिव दो टाइप के होते हैं, political executive and administrative executive. मैंने यहाँ पर पूछा इनमें से कौन से पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव हैं, इन चार ऑप्शंस में से पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव कौन है, ठीक है। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को ही हम टेम्पररी एग्जीक्यूटिव भी कहते हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव को हम परमानेंट एग्जीक्यूटिव कहते हैं। आप जब गवर्नमेंट का पार्ट बनोगे, याद रखिएगा, तो आप एग्जीक्यूटिव के पार्ट बनोगे और एग्जीक्यूटिव में आप एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव के पार्ट बनोगे। Always remember who execute the policies and plans for the government, remember. तो यहाँ पर कौन है जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव है, ये मैंने पूछा है। ऑप्शन है डीएम, सेक्रेटरी, फाइनेंस मिनिस्टर या एसपी, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। तो कौन यहाँ पर, मैंने फिर से रिपीट करो, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव पूछा हुआ है। तो करेक्ट आंसर इजी है, बट हमेशा याद रखिए कंफ्यूज मत होइए। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, फाइनेंस मिनिस्टर, ये है political executive. Rest A, B और डी जो है वो याद रखिएगा एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव है, जिनको एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव को हम परमानेंट एग्जीक्यूटिव भी कहते हैं, जबकि पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को हम टेम्पररी एग्जीक्यूटिव कहते हैं, क्योंकि वो एक पाँच साल के लिए होते हैं, फिर हो सकता है वो आगे ना आए। रिमेंबर, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी है। बिल्कुल आप इनके बारे में डिटेल आप जरूर पढ़ें। ओके, चलिए next question number seven, interesting question मैंने यहाँ पर लेके आया हूँ थोड़ा सा। How many times the tenure of Lok Sabha was increased for six years? मतलब अभी लोकसभा का टाइम पीरियड फाइव ईयर्स है, बट मैंने पूछा सिक्स ईयर्स कब था, कितने बार हुआ है ये? One time, two time, three times या नेवर, ऐसा कभी नहीं हुआ है। अब ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग हो जाता है, कुछ लोग सोचे होंगे सर ये आज तक नहीं हुआ होगा, तो करेक्ट आंसर डी हो सकता है, बट डी नहीं है। अगर आपने मेरी POLITY के लेक्चर्स देखे होंगे, वहां मैंने इमरजेंसी टॉपिक पढ़ाया हुआ है, उस टाइम पे मैंने चीज़ बताई भी थी, एक्चुअली एक बार हो चुका है। करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है वन ओनली। ठीक है, forty second constitution amendment act 1976 during the time of emergency, याद रखिएगा इंदिरा गांधी के टाइम ये ऐसा किया गया था, बट इसको वापस हटा दिया गया और वापस फाइव ईयर्स कर दिया गया। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए किस अमेंडमेंट के थ्रू, थ्रू विच अमेंडमेंट, याद रखिएगा इसको सिक्स ईयर्स से वापस फाइव ईयर किया था, क्योंकि सिक्स ईयर्स तो मैंने आपको बता दिया, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 में किया था। अब आप मुझे बताएंगे कि रिवर्सल कब हुआ है, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन एट। अब कुछ Current अफेयर्स के क्वेश्चन हो जाए। अभी रिसेंटली नीति आयोग ने S D G urban index and dashboard 2021-2022 publish किया है। Remember that is sustainable development goals, याद रखिएगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का रिमेंबर आपको अर्बन इंडेक्स पब्लिश किया गया है। उसमें आपको बताना है कि टॉप किसने किया, who has achieved the top rank. Option है चंडीगढ़, गुवाहाटी, कोची या Shimla. Very static question, but याद रखिएगा आपको ये कभी-कभी असिस्टेंट कमांडेंट, UPSC prelims में ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन state pcs में पूछ लिए जाते हैं, हम कंफ्यूज जाते हैं। इसका correct answer that is option number D, Shimla. Remember तो Current अफेयर्स में है शिमला जो है इसे टॉप किया रिमेंबर अर्बन एरियाज में, जबकि झारखंड जो है, झारखंड में जो धनबाद है वो याद रखिएगा बॉटम में। तो जो एसडीजी गोल्स कंप्लीट नहीं कर पा रहा उसके अकॉर्डिंग जो याद रखना आपको धनबाद जो है वो बॉटम में, ठीक है, धनबाद झारखंड में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आते हैं। ये भी एक स्टैटिक क्वेश्चन में लिया Current अफेयर्स से रिगार्डिंग इंडिया का पहला मैंड ओशन मिशन। याद रखिए ओशन में हम मैंड मिशन भेज रहे हैं, उसका नाम क्या है, ठीक है। आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए हैं, बड़ा important है, अभी रिसेंटली न्यूज में भी मिशन चल रहा है, आपको इसका हम जरूर पढ़िएगा अगर आपका पास टाइम बचता है। इसका करेक्ट ऑप्शन नंबर बी समुद्रयान है, याद रखिएगा समुद्रयान है, मैंने लिखा भी है। यूनियन मिनिस्टर ऑफ state जिनका नाम है अर्थ साइंस के जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह है, रिमेंबर उन्होंने ऑफिशियली लॉन्च किया है इंडिया का पहला मैंड ओशन मिशन जिसका नाम है, जो चेन्नई से लॉन्च हुआ है, इसका नाम है Samudrayaan. Very important mission, exam में मेंस के लिए भी ये टॉपिक बड़ा important हो जाता है समुद्रयान। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, लास्ट क्वेश्चन, ये भी इस बार बड़ा important टर्म रहा है कि which word was chosen as the word of the year 2021, किसको 2021 की तरह word of the year choose किया गया है by the Oxford English dictionary. Options आपके सामने दिए गए हैं, okay, jab, immunity, jab and immunity या वैक्स। ओके, सारे टर्म्स न्यूज में थे, आपको पता है कोविड की वजह से। ओके, बट इसका करेक्ट आंसर जो है that is option number D, vax. याद रखिएगा वैक्स या वैक्सीन की बात कर सकते हैं हम ऑफकोर्स। तो वैक्स जो था रिमेंबर इस बार का ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी वर्ड था, important है, ऐसे क्वेश्चंस ज़रूर आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, जो बड़े ही important Current Affairs हैं। ओके, तो correct answer option number D है, ये आपको याद रखना है। ओके, अब देखा होगा हमने यहाँ पर, अ, कंप्लीट कर दिया अपने 10 क्वेश्चंस। आई होप आपके बहुत सारे क्वेश्चन सही हुए होंगे, नहीं भी हुए होंगे आपको कुछ पॉइंट्स तो सीखने को जरूर मिला होगा। दैट इज मोर important कि हमको कुछ सीखने को मिले इस लेक्चर के बाद, याद रखिएगा। अ, आप हमारी Test Series को ज्वाइन कर सकते हैं, जो अभी हमारी UPSC की Test Series चल रही है। ओके, इस पेपर को आप कभी भी दे सकते हैं, बड़ा फ्लेक्सिबल टाइमिंग है, इस पर आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, एक्सप्लेनेशन मिलेगा आपको। आप इसको एप्लीकेशन में जाकर एक बार ज़रूर चेक करें, हमारे Dewashish classes एप्लीकेशन का नाम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तो याद रखिएगा UPSC prelims की Test Series हमने लॉन्च कर दी है, जो फिफ्थ जून को पेपर होने वाला है, तो एक बार Test Series को ज़रूर दें। ओके, आगे मैं आपको बता दूं, अगर आप ऑफलाइन पढ़ना चाहते हैं, याद रखिएगा यहाँ आकर पढ़ना चाहते हैं तो आप इंदौर आ सकते हैं, विष्णुगुप्त एकेडमी को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, ये इंदौर में सिचुएटेड है, जहाँ पर आपको क्लासेस अवेलेबल हो जाएंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी यहाँ पर, यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर मैंने मेंशन कर रखा है, आप नंबर लेके कोई डाउट क्वेरीज है तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं अगर आप इंदौर में रहते हैं। इंदौर में नहीं रह रहे हैं, ऑफलाइन करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आप हमको हमारे एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड करें। ओके, सो आई होप आपको 10 क्वेश्चंस बने होंगे। ओके, वो ज़्यादा important है। कोई डाउट क्वेरी आप हमको जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ओके, जो मैंने आपसे क्वेश्चंस पूछे उनको भी कमेंट करें। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिसमें आपको नोटिफिकेशन के थ्रू आपको हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो आप तक पहुंचती रहे। Thank you.